हेलो दोस्तों, चलिए आज मैं बनाने जा रही हूँ gobhi paratha recipe. देखिए, बहुत ही अच्छे से गोभी पराठा बन कर के रेडी है। इसके लिए मैंने फूल गोभी, देखिए अब मैं इसके पीछे वाला भाग को कटिंग करके निकाल दूँगी इस तरीके से। फिर मैं, आप चाहे तो चाकू की मदद से या फिर हाथ की मदद से इसको इस तरीके से अच्छे से तोड़ लेंगे बड़े बड़े पीसेस में, हल्का। देखिए, क्योंकि इसको पीसना है इसलिए थोड़ा सा बड़े साइज में तोड़ेंगे। इसको अच्छे से चेक कर ले कि इसमें अंदर साफ रहे, कीड़ा वगैरह ना रहे गोभी में। अभी जो गोभी आ रहा है ठंडी में वो बहुत ही साफ सुथरा रहता है। देखिए इस तरीके से, तो इसमें बहुत ही साफ है, इसमें बिल्कुल भी कीड़ा वगैरह नहीं है। अब इसको अच्छे से इस तरीके से चेक कर ले। फिर मैं हाथ की मदद से सभी को इस तरीके से मैं तोड़ ली हूँ। देखिए पहले मैंने बिना कटिंग के एक बार धो ली है। अब इसको इस तरीके से कटिंग करके अच्छे से पानी से धो लेंगे और साफ कपड़ा से इसको पानी को पोंछ लेंगे, अच्छे से सूखा कर लेंगे। फिर ली है मैंने एक बर्तन, इसमें मैं ली हूँ, देखिए एक इस तरीके से गोभी को लेकर के अच्छे से किस लेना है इस तरीके से। देखिए एकदम बारीक नहीं किसने, थोड़ा बड़ा बड़ा जो रहता है इस तरीके से, थोड़ा बड़ा साइज में अच्छे से किस लेना है इस तरीके से। अगर छोटा वाला है किसने का तो वो थोड़ा सा बड़ा वाला इस्तेमाल करें, उसमें ज़्यादा बारीक हो जाता है। इस तरीके से अच्छे से मैं किस ले रही हूँ। देखिए इस तरीके से सारे गोभी को अच्छे से किस लेंगे और जो लास्ट में छोटा छोटा पार्ट बचता है उसको इसमें नहीं डालना है, उसको अलग से रख लेंगे, सब्जी वगैरह बनाने में यूज़ करेंगे। देखिए इस तरीके से मैंने सारे फूल गोभी को अच्छे से किस ली है। फिर मैं इसमें ऐड कर दूंगी थोड़ा सा नमक और इसको हाथ की मदद से अच्छे से मिला देंगे नमक को। देखिए इस तरीके से। फिर मैं इसको अच्छे से मिला करके इसको ढक करके रख दूंगी। देखिए इसको 10 मिनट के लिए ढक करके रख देंगे। 10 मिनट बाद मैं इसे चेक कर लूँगी। देखिए ये अच्छे से पानी छोड़ दिया है। देखिए अब लिए मैंने एक बर्तन, मैं इसमें डाल दूंगी इस प्रकार का छन्नी और इसके ऊपर में मैं रख दे रही हूँ साफ कपड़ा इस तरीके से पतला थोड़ा, क्योंकि इसमें जो गोभी किसे हैं उसको डाल करके उसके पानी को अलग कर लेंगे। देखिए इस तरीके से मैं सारे गोभी को डाल कर दूंगी। डालकर इसको अच्छे से निचोड़ लेंगे पानी को इस तरीके से। देखिए इसको अच्छे से दबाते हुए मैं निचोड़ूंगी। देखिए बहुत अच्छे से पानी निकल के निकल रहा है। इस तरीके से इसको अच्छे से निचोड़ लेंगे।
फिर ये पानी को फेंकना नहीं है। देखिए अच्छे से पानी निकला है, इसके फेंकेंगे नहीं, इसको मैं आटा गूंथने में इस्तेमाल करूँगी। अब देखिए इसको बर्तन में निकाल लेंगे। अब इस तरीके से डालकर इसको हल्का फैला दें। फिर मैं इसमें ऐड कर दूंगी। इसको इस तरीके से अच्छे फैला देना है। पहले मैं यहाँ पर ली हूँ एक जार, इसमें मैं कच्चा मिर्ची ली हूँ, देखिए, और ली हूँ अदरक। यहाँ पर मैंने पाँच छः पीस कच्चा मिर्ची अदरक ली है। इसको अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे पानी डाल करके हल्का। देखिए इस तरीके से अच्छे से ग्राइंड हो गया है। तो फिर इसमें ऐड करती हूँ गोभी में ही स्वाद अनुसार धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, हल्दी पाउडर और देखिए चाट मसाला, और मैं इसमें ऐड कर दूंगी अमचूर पाउडर और काली मिर्च पाउडर, और थोड़ा सा मैं इसमें ऐड कर दूंगी ऑर्गेनो चिल और चिल्ली फ्लेक्स, या फिर आप कस्तूरी लाल मिर्च डाल सकते हैं। देखिए फिर मैं इसमें डाल दूंगी थोड़ा सा जीरा और इसमें डाल दूंगी जो मैंने अभी अदरक और कच्चे मिर्ची का पेस्ट रेडी की है उसे। फिर इसमें ऐड कर देंगे बारीक कटा हुआ हरी धनिया। देखिए।